स्टूडेंट्स, आज हम हमारी जो फुटप्रिंट्स विदाउट फीट जो बुक है उसका सेकंड चैप्टर पढ़ने वाले हैं, द thief's story, एक चोर की कहानी। A young boy makes makes friend with Anil. Anil trust him completely and employs him. Does the boy betray his trust? तो ये इसका प्री मतलब इसके अंदर हम क्या पढ़ने वाले हैं वो बताया गया है कि एक छोटा सा लड़का रहता है जो दोस्ती कर लेता है अनिल नाम के लड़के से। अनिल को उस पर पूरा विश्वास होता है और वह उसे अपने यहाँ काम पर रख लेता है। क्या वह लड़का अनिल का विश्वास तोड़ता है या कायम रखता है, यह सब हम इस स्टोरी में पढ़ेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं। I was still a thief when I met Anil and though only fifteen I was an experienced and fairly successful hand. यहाँ पर ये स्टोरी जो है, जो यंग बॉय है वह एक थीफ है, चोर है और नैरेटर भी वही है, मतलब वही इस स्टोरी को बता रहा है हमें। तो वह बोलता है मैं जब अनिल से मिला था मैं एक चोर था और मैं सिर्फ पंद्रह साल का था। वह कहता है कि उस, उसे मतलब कि मुझे बहुत एक्सपीरियंस हो गया था और बहुत सफाई से मैं हाथ साफ कर लेता था, किसी पर भी मतलब कि चोरी करने में मैं माहिर था, हर किसी के पास से मैं अच्छी तरह से चोरी कर पाता था, मेरा हाथ बहुत साफ हो गए थे। Anil was watching a wrestling match when I approach him. He was about twenty five, a tall lean fellow and he looked easy going, kind and simple enough for my purpose. I had hadn't had much luck of late and uh, though I might be able to get into the young man's confidence. अब यहाँ पर वो चोर क्या बोल रहा है कि जब मैं अनिल से मिला, वह एक रेसलिंग मैच मतलब कुश्ती का मैच देख रहा था। वह मतलब जो अनिल है वो लगभग पच्चीस साल का था, लंबा और पतला दुबला व्यक्ति था, लेकिन वह दिखने में साधारण था, दयालु था। और वो जो चोर है वो कहता है कि वह लड़ मतलब जो अनिल है, वो जो लड़का है अनिल है, मेरे उद्देश्य के लिए ठीक था। उसका उद्देश्य क्या था? उसका उद्देश्य था चोरी करना। तो वह ये अब सोचता है कि ये मेरे उद्देश्य के लिए, चोरी करने के उद्देश्य के लिए यह व्यक्ति ठीक है। You look a bit of wrestler yourself, I said, a little flattery helps in making friends. तो वह चोर बोलता है अनिल से कि तुम तो एक पहलवान रेसलर दिखते हो। वह ऐसा कहता है कि अगर आप किसी की झूठी तारीफ़ करते हो तो दोस्त बनाने में आसानी होती है। ऐसा वो चोर हमको बता रहा है कि अगर हम किसी की झूठी तारीफ़ करते हैं तो हम आसानी से उसको अपना दोस्त बना सकते हैं।
So do you, he replied, which put me off for a moment because at that time I was rather thin. तो अनिल जवाब देता है कि तुम भी तो एक रेसलर की तरह दिखते हो। मतलब जब वो अनिल को बोलता है कि तुम एक रेसलर दिखते हो तो अनिल भी उससे बोलता है कि तुम भी तो एक रेसलर की तरह दिखते हो। अनिल की बात सुनकर जो वो चोर है उस लड़के को बुरा लग गया, क्योंकि उस समय वह काफ़ी ज़्यादा दुबला था, इसलिए उसको थोड़ा सा बुरा लग जाता है। Well, I said modestly, I do wrestle a bit. तो वो चोर बोलता है कि वो मतलब थोड़ा संभलता है, संभल कर विनम्र, मतलब बिल्कुल विनम्रता से, विनम्रता पूर्वक वो कहता है कि हाँ मैं थोड़ा बहुत रेसलर हूँ, हम थोड़ी बहुत रेसलिंग करते हैं, ऐसा वो अनिल को बोलता है। What's your name? तो अनिल उससे पूछता है तुम्हारा नाम क्या है? Hari Singh, I lied. I took a new name every month that kept me ahead of the police and my former employers. तो वो जो लड़का है वो कहता है हरी सिंह, और उसने ये झूठ बोला। फिर वह कहता है कि हर महीने वह अपना नया नाम रखता है, इससे वह फ़ायदा होता है उसे कि वह पुलिस से और जिसको भी उसने लूटा था उनसे, आ, मतलब जिन्होंने उसको काम दिया था या उनको वो लूट कर आया था, उनसे वो आसानी आसानी से बच जाता है। इसलिए वो हमेशा अपना नाम हर महीने बदल लेता है। After this introduction, Anil talked about the well-oiled wrestlers who were grunting, lifting and throwing each other about. I didn't have much to say. Anil walked away. I followed casually. अब यहाँ पर वो चोर क्या बताता है कि इतने परिचय के बाद अनिल ने तेल मालिश किए हुए जो रेसलर थे उनके बारे में बात करना शुरू कर दिया, जो एक दूसरे को उठा उठा कर पटक रहे थे। तो जो चोर है वो कहता है मैं और मेरे पास बोलने के लिए कुछ ज़्यादा नहीं था। इतना बोलकर अनिल जाने लगा तो वह चोर भी उसके पीछे जाने लगा। Hello again, he said. Anil ने उससे फिर से कहा, हेलो बोला, उससे ऐसा बोला कि हेलो, मतलब जब वो उसके पीछे जाने लगा तो अनिल को ऐसा लगा कि ये मेरे पीछे आ रहा है, इसको ज़रूर कोई काम होगा, तो वह उससे फिर से हेलो बोलते हैं, बोलता है Anil. I gave him my most appealing smile. I want to work for you, I said, but I can't pay you. तो वह उससे मतलब चोर जो है वो उसको मुस्कुराकर देखता है, तो वो अनिल उससे बोलता है, मैं मतलब वो चोर से बोलता है कि मैं तुम्हारे लिए काम करना चाहता हूँ। चोर अनिल से बोलता है ऐसा कि मैं मुस्कुराकर कि मैं तुम्हारे लिए काम करना चाहता हूँ। तो अनिल उससे बोलता है लेकिन मैं तुम्हें पे नहीं कर पाऊँगा, मैं तुम्हें उसकी पगार नहीं दे पाऊँगा, पैसा नहीं दे पाऊँगा।
I thought that over for a minute. Perhaps I had misjudged my man. I asked, can you feed me? तो जो चोर है इस बात पर एक मिनट के लिए सोचता है कि शायद मैंने गलत आदमी को चुन लिया है चोरी के लिए। तो चोर उससे पूछता है अनिल से कि क्या तुम मुझे खिला पाओगे, मतलब खाना खिला पाओगे क्या तुम मुझे? तो can you cook, Anil उससे बोलता है क्या तुम खाना बना सकते हो? I can cook, I lied again. तो चोर कहता है कि उसने वापस से झूठ बोला और कहा कि हाँ मैं खाना बना सकता हूँ। If you can cook then maybe I can feed you. तो अनिल उससे कहता है यदि तुम खाना बना सकते हो तो हो सकता है मैं तुम्हें खिला भी दूँ, मैं तुम्हें खाना खिला सकता हूँ अगर तुम बना सकते हो तो। He took me to his room over the Jamuna, Jamuna sweet shop and told me I could sleep on the balcony, but the meal I cooked that night must have been terrible because Anil gave it to a stray dog and told me to be off. But I just hung around, smiling in my most appealing way, and he couldn't help laughing. Anil उसको अपने घर ले गया, ऐसा वो बता रहा है, जो जमुना स्वीट की जो मिठाई की जो दुकान थी उसके ऊपर था, और चोर से बोला कि वह बालकनी में सो सकता है। चोर कहता है लेकिन मैंने जो खाना उस रात बनाया था वह बहुत ही बुरा खाना होगा, क्योंकि अनिल ने वह खाना जो है रास्ते के जो कुत्ते होते हैं ना, जो गली में घूमते रहते हैं, उन कुत्तों को दे दिया और मुझसे कहा कि तुम जाओ और सो जाओ। मैं वहाँ से गया नहीं और वहीं खड़ा रहा और मुस्कुराता रहा। मेरा मुस्कुराना देखकर वह भी अपनी हँसी को नहीं रोक पाया। मतलब क्या हुआ इसका कि उसने जो अच्छा खाना नहीं बनाया था तो उसने वो सारा, अनिल ने वो सारा खाना जो गली के कुत्ते रहते हैं उनको दे दिया और उससे बोला कि तुम जाओ और जाकर सो जाओ। लेकिन वो चोर जो है वहाँ से जाता नहीं है और फिर इसी गंदे खाने की वजह से वो मुस्कुराता रहता है, तो इसी गंदे खाने की वजह से अनिल भी अपनी हँसी को जो है वो रोक नहीं पाता है, उसको भी हँसी आ जाती है। Later he patted me on the head and said never mind, he had teach me to cook. He also taught me to write my name and said he would soon teach me to write whole sentence and to add numbers. I was grateful. I knew that once I could write like an educated man, there would be no limit to what I could achieve. तो जो चोर है बाद में वह उसके मतलब वो बोलता है कि बाद में वह मेरे सिर को थपथपाते हुए कहता है, कौन कहता है? अनिल, कि वह मुझे यानी चोर को खाना बनाना सिखा देगा। उसने मुझे मेरा नाम लिखना सिखा दिया और उसने कहा कि वह मुझे बहुत जल्दी पूरे पूरे सेंटेंस जो वाक्य होते हैं वो लिखना सिखा देगा और एडिशन जोड़ना भी सिखा देगा। मैं उसका काफ़ी आभारी था। मैं जानता था कि एक बार अगर मैं पढ़े लिखे इंसान की तरह लिखना सीख गया तो मैं कितना कमा पाऊँगा उसकी कोई भी सीमा नहीं है। मतलब जो मुझे चाहिए वो सब मैं अचीव कर पाऊँगा, मैं सब वो सब चीज़ें मैं पा लूँगा, ऐसा वह सोचता है। It was quite pleasant working for Anil. I made the tea in the morning and then would take my time buying the day's supplies, usually making a profit of about a rupee a day. I think he knew I made a little money this way, but he did not seem to mind. अब वो चोर क्या कहता है कि अनिल के लिए काम करना काफ़ी अच्छा लगता था उसको। सुबह वो बोलता है सुबह मैं चाय बनाता था और उसके बाद दिन के ज़रूरत के सामान के लिए बाज़ार जाता था और इस ख़रीदारी के दौरान मैं प्रतिदिन एक रुपये का लाभ ले लेता था। मतलब वो उन सब खरीदारी में एक रुपया हमेशा बचा लेता था। आ, मैंने सोचा कि मुझ मतलब उसे चोर बोलता है कि मैंने सोचा मुझे लगता है कि अनिल को पता है कि मैं ऐसे प्रॉफिट जो है लाभ जो है वो कमा रहा हूँ, लेकिन उसे इस बात से कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। आप यहाँ पिक्चर में भी देख सकते हैं कि वो जो अनिल है उसको चोर को लिखना पढ़ना सिखा रहा है। तो वो बोलता है कि अनिल को शायद पता है कि मैं एक एक रुपए का प्रॉफिट जो है वो कमा रहा हूँ इसमें से, लेकिन उसको इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Anil made money by fits and starts. He would borrow one week, lend the next. He kept worrying about his next check, but as soon as it arrived he would go out and celebrate. It seems he wrote for magazines, a queer way to make a living. अब यहाँ पर चोर क्या बोलता है कि जो अनिल है उसको पैसा कमाने का तरीका इरेगुलरली था। आ, मतलब कि वह कहीं काम नहीं करता था, काम करके पैसा नहीं कमाता था कि उसे हर महीने सैलरी मिल रही हो, ऐसा नहीं था। वह कभी कमा पाता था, कभी नहीं कमा पाता था। एक हफ्ता वह उधार लेता और जब उसके पास पैसे आ जाते तो दूसरे हफ्ते वो उधार दे भी देता था। वह हमेशा इस चिंता में रहता था कि कब अगला चेक आएगा, लेकिन जैसे ही चेक आता वह उसे लेकर बाहर जाता और इंजॉय करता, पार्टी करता उन पैसों से जो पैसे उसको मिलते थे उनसे। ऐसा लगता था कि वह मैगज़ीन के लिए मतलब पत्रिका के लिए लिखा करता था, जो एक अजीब तरीका है पैसा कमाने का, अपनी जीविका चलाने का, ऐसा वो यहाँ पर चोर जो है वो बता रहा है। One evening he came home with a small bundle of notes saying He just he had just sold a book to a publisher. At night I saw him tuck the money under the mattress. अब यहाँ पर चोर क्या बता रहा है कि एक शाम अनिल घर आता है एक नोटों का बंडल लेकर, और उसने अनि, मतलब अनिल ने आ, कहा कि उसने एक जो बुक है, एक जो किताब है वो बेची है पब्लिशर को, ऐसा वो उसको चोर को बताता है। चोर कहता है रात को मैंने देखा कि अनिल ने पैसे जो है वो गद्दे के नीचे रख दिए हैं। मतलब उसने, चोर ने देखा कि अनिल ने पैसे किसके नीचे रख दिए हैं, गद्दे के नीचे रख दिए हैं। I had been working for Anil for almost a month and apart from cheating on the shopping had not done anything in my line of work. I had uh, had every opportunity for doing so. Anil had given me a key to the door and I could come and go so uh, go as I pleased. He, he was the most trusting person I had ever met. अब यहाँ पर चोर क्या कहता है कि अनिल के यहाँ काम करते हुए मुझे एक महीना हो गया था और ख़रीदारी के समय उसने जो बेईमानी की थी, जो एक एक पैसा बचाया था, वो जो उसकी चोरी की जो लाइन थी उसके लिए कुछ भी नहीं था। मतलब एक चोर के लिए वो कुछ भी नहीं था, एक एक पैसा, एक एक रुपया बचाना। और उन पैसों से जो उसने जो वो पैसे चुराए थे, उन पैसों को चुराने का मतलब जो वो पैसे अनिल लेकर आया था, उन पैसों की यहाँ पर बात हो रही है कि उन पैसों को चुराने का बहुत अच्छा समय था मेरे पास। अनिल ने मुझे घर के दरवाजे की चाबी दी थी। मैं, मेरा जब भी मन होता था मैं आ जाता था और चला जाता था। वह कहता है कि आज तक मैं जितने भी लोगों से मिला हूँ उन सब में अनिल ही ऐसा था जो विश्वसनीय था, जिसे मुझ पर विश्वास था। ऐसा वो बोलता है कि अनिल बहुत ही विश्वास करने वाला व्यक्ति था, इसलिए भी उसने आज तक उसके यहाँ पर चोरी नहीं की थी। And that is why it was so difficult to rob him. It's easy to rob a greedy man because he can afford to be robbed, but it's difficult to rob a careless man. Sometimes he doesn't even notice he has been robbed and that takes all the pleasure out of the work. अब यहाँ पर चोर क्या बोलता है, और इसलिए यह कठिन था मेरे लिए कि मैं उसको लूट सकूँ। एक लालची व्यक्ति को लूटना आसान था क्योंकि वो इसको अफोर्ड भी कर सकता है। लालची व्यक्ति के पास से चोरी करना अच्छा है क्योंकि उसको बहुत लालच होता है, वो उसका हिसाब रखता है कि कितनी चोरी हुई है, वह इन सब चीज़ों को झेल सकता है। लेकिन जैसे जिसे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता हो, जैसे कि अनिल को लूटना कठिन है, वह तो नोटिस भी नहीं करेगा कि उसे लूट लिया गया है। मतलब जो एक केयरलेस पर्सन होता है, जिसे कोई भी चिंता नहीं होती है, उसको लूट लेने, लूट लेना जो है वो जो है थोड़ा सा कठिन होता है, क्योंकि उसको पता ही नहीं चलता है कि उसको लूट लिया गया है या उसके साथ चोरी हो गई है। तो वो जो चोर है वो बोलता है कि जो जो भी व्यक्ति है जिस, जिसको ऐसा, जिसको फ़र्क पड़ता हो चोरी से, उसको लूटने में मज़ा आता है। लेकिन जो व्यक्ति केयरलेस है उसको अगर लूटा जाए तो आपके लूटने का सारा मज़ा चला जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि एक जो लुटेरा है, जो चोर है, वो हमेशा यह चाहता है कि जिसे लूटा जाए वह थोड़ा परेशान हो। वो ऐसा चाहता है, लेकिन केयरलेस पर्सन परेशान नहीं होता, लेकिन अगर लालची पर्सन को लूटा जाए तो वो थोड़ा परेशान हो जाता है और हमेशा चोर ऐसा चाहता है कि वो व्यक्ति परेशान हो। Well, it's time I did some real work. I told you I am out of practice and if I don't take the money he will only waste it on his friends. After all he doesn't even pay me. तो अब यहाँ पर चोर क्या कहता है, वह अपने आप से कहता है मतलब कि ठीक है चलो अब अपना असली काम किया जाए। वह कहता है कि काफ़ी दिन होने के कारण उसकी चोरी करने की जो प्रैक्टिस है, जो आदत है, वो छूट गई है। और वह यह भी बोलता है उन पैसों को देखने के बाद कि और यदि वह यह पैसे वो नहीं चुराता है तो सारा पैसा अनिल अपने दोस्तों पर लुटा देगा और वह तो मुझे पे भी नहीं करता है। चोर कहता है कि वह तो मुझे पे भी नहीं करता है, मुझे काम करने का पैसा भी नहीं देता है, मुझे तनख्वाह भी नहीं देता है, इसलिए मुझे उस पैसे को चुरा लेना चाहिए। स्टूडेंट्स, यह हमारा A Thief's Story का फर्स्ट पार्ट था। I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा। Thank you.